रिसेंटली हमारे कई दर्शकों ने मुझे मैसेज किया है और पूछा है कि सर हम अच्छे अच्छे वीडियोस तो बनाना चाहते हैं लेकिन हमें video editing नहीं आती, या जो video एडिटिंग के सॉफ्टवेयर इंटरनेट पे अवेलेबल हैं वो इतने महंगे हैं कि अभी हम उन्हें अफोर्ड नहीं कर सकते। क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे हम मुफ्त में, फ्री में अच्छे अच्छे वीडियोस बना सकें और बड़ी ईजिली उन्हें एडिट कर सकें? तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ये पूरी तरीके से डेडिकेटेड है उस टेक्निक पर, उन टिप्स पर जिनके थ्रू आप फ्री में अच्छे अच्छे वीडियोज़ बना भी पाएंगे और आप उन्हें यूट्यूब पर अपलोड भी कर पाएंगे। इसके लिए मैं आपको दोनों तरीके बताने वाला हूं। यदि आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है तो भी उनके लिए जो सॉफ्टवेयर अवेलेबल है फ्री में, मैं उनके बारे में भी बात करने वाला हूं। और यदि आपके पास सिर्फ एक मोबाइल है तो भी हम video editing टूल के बारे में बात करने वाले हैं जिससे आप अच्छे अच्छे वीडियोस बना पाएंगे। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए नॉलेज किंगडम। चलिए दोस्तों देखते हैं और सीखते हैं कि किस तरीके से हम फ्री में किसी भी वीडियो को एडिट कर सकते हैं और बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बना सकते हैं। यदि आप बिगनर्स हैं और आपने अभी-अभी वीडियोस एडिटिंग का काम करना शुरू किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का है, क्योंकि हम डिस्कस करने जा रहे हैं दो ऐसे सॉफ्टवेयर जो बहुत easy हैं, easy टू यूज़ हैं और जिनसे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस हम बना भी सकते हैं। जिसमें सबसे पहला जो video editing प्रोग्राम है उसका नाम है open shot, O P E N S H O T. जब आप गूगल पे आप टाइप करते हैं तो आपको मल्टीपल ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पर खुल जाएंगे। इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन आप देख रहे हैं यहाँ आ रहा है ओपन शॉट video editor, इस पर आप क्लिक कर लीजिए। आप पाएंगे कि ओपन शॉट की जो ऑफिशियल वैबसाइट है वो यहाँ ओपन हो गई है और यहाँ लिखा आ रहा है, आप देख सकते हैं कि award winning open source video editing software. ये बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है जिसको काफ़ी अवार्ड भी मिले हैं और जो बहुत ईजीली यूज़ किया जा सकता है। यहाँ जब मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर डाउनलोड के लिए मेरे पास एक लिंक आ रहा है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद मेरा जो सिस्टम है उसके अनुसार मेरे यहाँ रिकमेंडेशन आ रही है। जो मैं सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ वो विंडोज़ है और 64 बिट है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मेरे को रिकमेंडेशन आ गई है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता देना चाहूँगा कि ये जो ओपन शॉट video editor है वो मैक और विंडोज़ दोनों ही प्लेटफॉर्म पर इक्वली अच्छे से काम करता है। बहुत सारे जो सब्सक्राइबर्स हमेशा कहते हैं कि सर मैक के लिए भी कुछ बताइए, तो यह एक ऐसा प्रोग्राम है चाहे आपके पास कोई सा भी सिस्टम हो उन सभी के लिए ये बहुत यूज़फुल है। फिलहाल इस पर मैं डाउनलोड लिंक पे जाता हूँ और यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ तो हम आप देखेंगे कि नीचे जो लोअर लेफ्ट कॉर्नर है यहाँ पर डाउनलोडिंग शुरू हो गई है। मैं इस प्रोग्राम को पूरा डाउनलोड करता हूँ और इसे इंस्टॉल करता हूँ। फ्रेंड्स, मैंने अपने इस कंप्यूटर में इस प्रोग्राम को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया है और अब मैं जाता हूँ इसे ओपन करने। मैं यहाँ टाइप करता हूँ ओपन शॉट video editor, मेरे पास यहाँ ऑप्शन आ चुका है अपने कंप्यूटर में और मैं इसे डबल क्लिक करके इसे ओपन करता हूँ। दोस्तों जैसे मैं सॉफ्टवेयर को ओपन करता हूँ मुझे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ आप देखते हैं सबसे पहले जो नीचे का एरिया है इसे हम बोलते हैं टाइमलाइन।
आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ट्रैक्स हैं। आप ये ट्रैक्स आप देख सकते हैं one two three four five जो अलग अलग ट्रैक्स हैं, इस एरिया को जो हम कहते हैं टाइमलाइन कहते हैं, जिसमें हम सारी एडिटिंग करेंगे। सेकंड जो एरिया है हमारे पास यहाँ आप देख सकते हैं, ये जो एरिया है यहाँ पे कहलाता है हम ये प्रोजेक्ट फाइल एरिया, यानी कि जो भी हमारी रॉ फाइल्स हैं, चाहे वो video हो, चाहे वो इमेज हो, चाहे वो कोई जी एफ जी I F हो, वो कुछ भी जो हम फाइल जिसे एडिट करना चाहते हैं हम फिलहाल इस एरिया में रखते हैं। वहाँ से हम यहाँ लाते हैं, एडिट करते हैं और उसके बाद में उसका जो भी प्रीव्यू है वो हम यहाँ देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास तीन एरिया हो गई, जो project file area, timeline area और ये video प्रीव्यू एरिया। तो इस तरीके से इन तीनों ही विंडो को हम आपस में एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो जैसी आपकी रिक्वायरमेंट हो उसके अनुसार आप सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी कोई video स्टार्ट होता है तो उसकी शुरुआत होती है एक टाइटल से। तो हमें एक अच्छा सा खूबसूरत टाइटल हम इसमें ऐड करना होगा। तो यहाँ मैं ऊपर टाइटल ऑप्शन में जाता हूँ और यहाँ टाइटल पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे कि किस तरीके से हम अपने टाइटल को, इंट्रो को स्टार्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं, या देखिए फर्स्ट जो है मुझे ये ठीक लग रही है तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसमें मैं एडिट करता हूँ इस जगह पर लाइन वन जो आप देख सकते हैं, इस जगह पर मैं टाइप करता हूँ और मैं लिखता हूँ वेलकम. वेलकम लिखने के बाद इसे मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। तो सेव करने के बाद यहाँ पर एक टेम्पलेट जैसे हमारे यहाँ बन गई है, इसे मैं पकड़ता हूँ और खींच कर नीचे यहाँ ले आता हूँ। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं प्रीव्यू में हमारे पास ये वेलकम लिखा हुआ आ गया। तो जब हमारा video स्टार्ट होगा तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए प्ले कर सकते हैं, हम चेक कर सकते हैं कि इस तरीके से हमारा वेलकम लिखा है। और यदि आप चाहते हैं थोड़ा सा एनिमेटेड फॉर्म में आए तो आप इस पर राइट क्लिक करिए और राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ आप animation भी ऐड कर सकते हैं कि किस तरीके से आप जूम फॉर्म में चाहते हैं, फिफ्टी परसेंट जूम किस तरीके से। तो आप यहाँ पे जो भी आपको animation चाहिए आप इसमें अच्छे से ऐड कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से जब इसमें म्यूजिक लग जाएगा तो ये बड़ा खूबसूरत लगेगा। अब इस ये हो गया हमारा इंट्रो। इंट्रो के बाद में अब हम चाहते हैं कि हमारा कुछ video स्टार्ट हो। तो video के लिए मैंने डेस्कटॉप पे कुछ video रखे हुए हैं। मैं यहाँ पे कार का video है उसे मैं ले लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आ गया है, ये हमारा फर्स्ट ये हो गया और सेकंड। अब हमने इस video को खींच के यहाँ टाइमलाइन पे ले आए और टाइमलाइन पे लाने के बाद अब इस पे मैंने प्ले किया। तो जैसे ही हमारा टाइटल खत्म हुआ हमारा यहाँ पे video शुरू हो गया। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारी जो video शुरू हो गया। अब शुरू होने के बाद में यहाँ पर हम चाहते हैं कि इस, इस जो video हमारा चल रहा है इसके ऊपर कुछ और चीज़ हो जो इसके ऊपर टेक्स्ट जैसा आ जाए। तो आप यहाँ से प्लस करिए और हम एक इमेज को ले लेते हैं, कोई भी ऐसी इमेज, ये इमेज है हमारी। अब हम ये चाहते हैं कि हमने जो इमेज यहाँ पे लाई है उस इमेज को इस video के ऊपर चलाएं, तो हम लोग इसको खींच के यहाँ ले आते हैं। देखिए आप इस जगह, तो आप देख सकते हैं ये जो इमेज है हमारे यहाँ आ चुकी है।
और इस इमेज को जैसे ही हम पर्टिकुलर जब ये कर, जो टाइमलाइन कर्सर यहाँ आएगा तो ये इमेज इस इसके ऊपर आ जाएगी। देखिए इस तरीके से। तो इस इमेज को भी हम एडिट कर सकते हैं, जैसा आपको लेआउट देना चाहिए, फॉर वन फोर्थ साइज़ बनाना चाहें तो वन फोर्थ बना सकते हैं। जैसी साइज़ हमें इसकी बनानी हो बना सकते हैं और कम ज़्यादा इसको कर सकते हैं। कितने समय तक आप इसको स्क्रीन पे चाहते हैं वो भी बता सकते हैं, तो वो भी आप यहाँ अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो अब मैं इसको फ़िलहाल इसको चला के दिखाता हूँ आपको, ये आप देख सकते हैं। तो किसी भी इमेज को, किसी भी टाइटल को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो ये हुआ, ये फिलहाल इसे मैं भी यहाँ से हटा देता हूँ और अब मैं दिखाता हूँ आपको कि दो वीडियो को कैसे जोड़ा जाता है। अब मैं यहाँ से फिर से एक प्लस करता हूँ, मैं एक और कितनी भी फाइल्स आप इसमें एडिट कर सकते हैं। ये दो वीडियोज़ है, मुझे इन दोनों वीडियो को ऐड करना है। तो जहाँ दो वीडियो का जॉइंट होता है, जैसे कि ये वाला जो प्लेस है, इसके बीच में जहाँ एक वीडियो और दूसरे वीडियो में जाने के लिए हम यूज़ करते हैं transition का। transition वो चीज़ होती है जो एक वीडियो को दूसरे वीडियो से जोड़ती है और उसको स्मूथ बनाती है। तो यहाँ पे अलग अलग तरह के transition आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे कोई भी transition यहाँ पे इसमें ऐड कर देता हूँ और इसमें यहाँ लगा के देखता हूँ। आप देख सकते हैं कि जब ये एक वीडियो खत्म होगा दूसरा जब शुरू होगा तो इसमें transitions आएंगे। जैसे वीडियो खत्म हुआ और ये आप देख सकते हैं कि इस तरीके से यदि मैं transition नहीं लगाता हूँ तो यहाँ पर यह बड़े रूखा सूखा इसमें transition आएगा, यानी कि जो मूवमेंट होगा बड़ा अजीब जो गरीब होगा, आपको अच्छा नहीं लगेगा। आप देख सकते हैं जो वीडियो है ये अभी ख़त्म होगा और जब नया वीडियो शुरू होगा तो बड़ी झटके से ये शुरू हो गया। हम चाहते हैं कि बड़ा स्मूथली शुरू हो, तो हम कोई भी transition, चलिए दूसरा नया वाला लगाते हैं। हमने यहाँ से एक transition से दूसरे, अब ये वीडियो जो होगा transition के माध्यम से इधर से इधर आएगा। देखिए तो एक अच्छा इफेक्ट आप देख सकते हैं कि यहाँ आपने ऑब्जर्व किया कि जब एक वीडियो खत्म हुआ दूसरा वीडियो शुरू हुआ तो transition के माध्यम से एक बहुत स्मूथ मूवमेंट हम लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसमें अलग-अलग आप effects ऐड कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे जो हैं आप transition में effects ऐड कर सकते हैं। कुछ और जो हम एक फाइल और लेते हैं इसमें यहाँ पे और उसको हम ऐड करके को, कोशिश करते हैं। देखिए हमने एक और फाइल ली और हमने अपने टाइम प्रोजेक्ट फाइल्स में गए और यहाँ पे इससे हम यहाँ आ गए। अब हमने यहाँ पे देखा कि इस तरीके से अब ये जो फाइल ख़त्म हुई और यहाँ देख सकते हैं आप ये फाइल यहाँ शुरू हुई। तो बहुत सारे इसमें effects हैं हम लोग यहाँ पे दे सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जो बार्स हैं वो इस तरीके, जो पहले हम अगर जब हम इफेक्ट नहीं लगा रहे थे तब क्या कंडीशन थी और अब क्या कंडीशन है। तो इस तरीके से आप effects इसमें दे सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं दोस्तों कि और यहाँ बहुत सारे transition से यहाँ पे आप वीडियो को आप कट कर सकते हैं, इसके अंदर बहुत सारे इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। जैसे ही मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ किसी वीडियो पे जाके तो इसका अलाइनमेंट आप चेंज कर सकते हैं। इसको ये आते वक्त फेड हो, जाते वक्त फेड हो, इसमें बहुत तरह के animation लगा सकते हैं। एंडिंग से स्टार्टिंग से लेके रोटेशन दे सकते हैं। बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। जैसे जैसे आप इसमें करना शुरू करेंगे काम, आपको लगेगा कि हाँ ये सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है। आप कहीं पे कहीं से भी किसी वीडियो को स्प्लिट कर सकते हैं, बीच में से कट कर सकते हैं। तो एक बहुत आसान और अच्छा सॉफ्टवेयर है। तो ये सारी चीज़ जितनी भी हैं आपने यहाँ पे देखी। अब जब फाइनली एक वीडियो आपका यहाँ पे बन गया है, ठीक है, आपको लगता है कि नहीं ठीक ठाक सब काम हो गया, तो अब इसमें आप थोड़ी सी म्यूज़िक लगा सकते हैं। म्यूज़िक के लिए आप वापस प्लस करिए। प्लस करने के बाद यहाँ पे एक म्यूज़िक है, मैं उसे यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। और जब मैं म्यूज़िक ऐड करता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारी म्यूज़िक फाइल भी यहाँ पे आ चुकी है और म्यूज़िक को मैंने इसके साथ लगाया। अब मैं जब यहाँ पे लाता हूँ तो हमारे म्यूज़िक, ये म्यूज़िक के साथ बजना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि हमने म्यूज़िक फाइल भी इसमें ऐड कर ली। अब हमें लगता है कि हमारा प्रोजेक्ट पूरा तैयार हो गया है, ऊपर म्यूज़िक फाइल भी आ चुकी है, नीचे वीडियोस भी आ चुकी है। तो अब हम इनसे हमें ज़रूरत पड़ेगी रेंडर करने की। रेंडर करना मतलब फाइनली इसे प्रोड्यूस करने की अब अगर हमें ज़रूरत पड़ रही है तो अब हम यहाँ पे आ जाते हैं इस रेड डॉट पर। यह है एक्सपोर्ट वीडियो। इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं और अब आ गए हैं हम यहाँ पर किस नाम से आप इस प्रोजेक्ट को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। तो मैंने लिखा फर्स्ट वीडियो और यहाँ पर इसके बाद मैंने इसे ब्राउज़ करके मैंने इसे डेस्कटॉप पे सेव करने के लिए चूज़ कर लिया है। और किस फॉर्मेट में आप चाहते हैं, आप अपने फॉर्मेट, आप ब्लू रे जो फॉर्मेट जो है तो आप सभी फॉर्मेट के लिए इसको ओके रखिए। और मैं यहाँ से रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर जो फॉर्मेट चूज़ करें वो जो इनका डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट है उसी को आप चूज़ करें, that is M P four. ये बिल्कुल सबसे best है। थोड़ा सा वीडियो प्रोफाइल अगर आप थोड़ी सी चेंज कर सकते हैं, आपको लगता है कि नहीं मुझे थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का चाहिए अब वीडियो, तो आप थोड़ा सा इसको 180 आप फॉर्मेट में जा सकते हैं, 30 एफ पी एस पे ले सकते हैं। तो आप एच डी फॉर्मेट में रहेगा और ये आज से आपकी क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी। क्वालिटी आप लो, मीडियम, हाई जैसी चाहे वैसे कर सकते हैं। यदि आप बहुत ज़्यादा हाई करते हैं तो इस फाइल साइज़ बहुत बढ़ जाएगी, तो आप इससे वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो आपका यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों वीडियो एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया है और जब पूरा वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा तो आपके पास एक अच्छी एम पी फोर फाइल तैयार हो जाएगी और इसके बाद आप इस वीडियो को कहीं पर भी अपलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसी सीरीज में हमारे पास अगला सॉफ्टवेयर है विंडोज़ मूवी मेकर, जो हर कंप्यूटर में देखने को मिलता है। यदि आपके पास विंडोज़ 10 या उससे एडवांस वर्जन है तो आपको मिलेगा video editor. मेरे पास अभी यहाँ पर video editor है और यदि आप थोड़े से पुराने वर्जन में हैं विंडोज़ के तो आपको मिलेगा विंडोज़ मूवी मेकर। आपको यहाँ पे टाइप करना होगा विंडोज़ मूवी मेकर। मैं यहाँ जैसे टाइप कर रहा हूँ video editor, तो यहाँ पे मैं जैसे टाइप करता हूँ तो एक खास तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने को हमें मिलता है। ये बिल्कुल सिमिलर वैसा ही है जैसा हमारा ओपन शॉट था। और अब मैं यहाँ पे इसे प्लस करता हूँ जिससे मुझे मिल जाएगा एक नया फ्रेश इंटरफेस। यहाँ पे मैं अपनी फाइल का नाम दे सकता हूँ, मैं फाइल का नाम देता हूँ ए ए क्यू और मैंने इसे ओके कर दिया। अब हमारे पास जो है देखिए एक इंटरफेस खुला है, इसमें ये जो एरिया है इसे हम कहते हैं टाइमलाइन एरिया वही सेम यहाँ पर है हमारा सा वीडियो प्रीव्यू एरिया और यह है हमारा प्रोजेक्ट लाइब्रेरी एरिया, यानी कि हम अपनी रो फाइल्स को यहाँ लाएंगे। सबसे पहले मैं ऐड करता हूँ कुछ फाइल्स को। यह है हमारा वीडियो, इसे मैं ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लेके आ गया हूँ। और इसको यहाँ लाने से पहले, टाइमलाइन पे लाने से पहले मैं इसमें ऐड करता हूँ कोई टाइटल। तो टाइटल ऐड करने के लिए यहाँ पे आ रहा देखिए ऐड टाइटल कार्ड, यानी कि हमें डालना है कोई इंट्रो। तो यहाँ इसको ये करने के बाद में अब हम टेक्स्ट पे जाते हैं। जैसे हम टेक्स्ट पे जाते हैं तो यहाँ देखिए मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पे आ रहे हैं। तो आप यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वही हमने जो लिखा था, वेलकम वेलकम फ्रेंड्स, मैंने यहाँ लिख दिया और इसे डन कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि अब जब मैं इसको प्ले करूँगा तो यहाँ पर यह पूरा प्ले होना शुरू हो गया, वेलकम फ्रेंड्स। तो ये बड़े खूबसूरती से यहाँ पर आ रहा है, देखिए बहुत अच्छा इंट्रो यहाँ पर बन रहा है। और ये जब बन जाए, पूरा कंप्लीट हो जाए, तो अब हम अपने इस वीडियो को ला सकते हैं। सपोज करिए हम कार के रिव्यू करते हैं, यदि हमें ऑटोमोबाइल से संबंधित कोई अपना वीडियो बनाना है तो ये यहाँ बहुत अच्छा ज़रूरत है कि हम यहाँ पे इसको कर सकते हैं। तो अब हम हमारे पास जो टोटल जो चलेगा वो इस तरीके से चलेगा। जब हमने यहाँ से स्टार्ट किया, होने के बाद में नेक्स्ट हमारा जो है वीडियो यहाँ चलना शुरू हो गया। तो इस तरीके से जो है आप ऐड कर सकते हैं। हम किसी भी वीडियो को यहाँ पे ट्रिम कर सकते हैं, उसको स्प्लिट कर सकते हैं, यहाँ पे चूज़ करके हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। हम कोई भी टेक्स्ट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देखिए आप बहुत सारे यहाँ पे टेक्स्ट हैं, आप इसमें और कुछ ऐड करना चाहें तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसमें लिख सकता है, आपने लिखा हेलो, तो आप यहाँ पर इस तरीके से किसी भी तरीके की कोई भी चीज़ आप ऐड कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे अब मैंने यहाँ पे इसमें ऐड किया और अब आप देखिए जो जिस प्रकार का animation होगा वो इस तरीके से होगा, हेलो लिखा हुआ गया। तो ये बड़ा खूबसूरत लगता है। इसके बाद यदि मैं चाहूँ तो कोई और कुछ मुझे वीडियो एडिट करना है तो आपने ये देखा, हमने वही पुराना वीडियो लिया। मैं आपको एक ही वीडियो को इसलिए एडिट करके बता रहा हूँ ताकि आपको डिफरेंस समझ में आए। अब हमने अपना यह वीडियो ले लिया है और यहाँ पर हम इस वीडियो के साथ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। ऐसे हम ट्रिम कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं, मतलब दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। टेक्स्ट में इसमें कुछ है तो उसमें एडिट कर सकते हैं, कुछ लिख सकते हैं, रीसाइज कर सकते हैं, रीमोशन कर सकते हैं, मल्टीपल इसमें सारी चीज़ें जो इसमें ऐड कर सकते हैं। जब आपको लगता है कि इसमें बहुत सारी चीज़ वीडियोस हमने पूरी सीरीज़ तैयार कर ली है, सब कुछ अच्छा हो गया, तो अब हम इसमें एक अच्छा से म्यूजिक लगा सकते हैं। म्यूजिक की बहुत सारी लिस्ट आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे अवेलेबल है। मैं इसे प्ले करके देखता हूँ। ठीक है, ये वीडियो जो ऑडियो है मुझे यहाँ पर ठीक लगा है, मैं इसे यहाँ पर डन करता हूँ और अभी इस ये जो ऑडियो है हमारे इस इसमें आ चुका है। अब ज़रा चला के देखते हैं।
देखिए बड़ा अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट हो रहा है और आप यदि कोई ऐसा स्टनिंग वीडियो बनाना चाहते हैं तो ये एक बहुत अच्छी जगह है। बहुत से लोग इसे लाइटली लेते हैं, लेकिन मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि यह बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है और बहुत कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे से होती है। तो यहाँ पे आप अपना कस्टमाइज ऑडियो भी लगा सकते हैं या देख सकते हैं ऊपर ये तो background म्यूजिक हुआ, आपको लगता है कि नहीं मुझे मेरी खुद की अपनी ऑडियो फाइल है तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर आ रहे हैं मल्टीपल ऑप्शंस, देखिए आप इसमें कुछ फिल्टर लगा सकते हैं। यदि आपको लगता है कि नहीं मुझे ये जो वीडियो है इसमें कुछ खास तरह के effects लगाने हैं तो आप इन सभी effects को यहाँ पे इसमें लगा सकते हैं, और नहीं लगाना है तो आप इसको छोड़ सकते हैं। यहाँ पर मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ और यहाँ अब देखिए फिल्टर्स के बाद में अब हमारे पास जो है यहाँ पे इसकी स्पीड हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमें लगता है कि जो इसकी स्पीड है थोड़ी सी बढ़ानी है घटानी है, तो बड़ी तेज़ी से कोई किसी पर्टिकुलर क्लिप को आपको बड़ी तेज़ी से चलाना है आपको, तो यहाँ आप देख सकते हैं one X, two X, three X हम लोग इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि मैं इसकी स्पीड को दुगनी कर देता हूँ तो ये देखिए हमारा जो है स्पीड जो है वो बढ़ जाएगी। अब इसकी जो वीडियो की स्पीड होगी आप देख सकते हैं, अब यहाँ जो वीडियो है हमारा वो बड़ा फास्ट चलना शुरू हो गया है। तो इस तरीके से आप इन सभी क्लिप को सेट करते हैं और जब ये पूरी तरीके से आपकी सीरीज तैयार हो जाए तो अब आप इसे कर सकते हैं एक्सट्रैक्ट, यानी कि फिनिश वीडियो। अब मैं यहाँ पर इसे करता हूँ और यहाँ पर बताया गया है कि जो उसकी हाई क्वालिटी है one eight one zero eight zero P recommended है, आप इस पर इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और जैसे ही इसको आगे एक्सपोर्ट करेंगे आपकी रेंडरिंग शुरू हो जाएगी। इस नाम से हम लोग इस फाइल को यहाँ पे सेव कर सकते हैं। मैं डेस्कटॉप पे इसे सेव कर देता हूँ। तो यहाँ एक्सपोर्टिंग शुरू हो गई है, इसकी रेंडरिंग शुरू हो गई है और ये फाइल जैसे ही बन के तैयार हो जाएगी तो आप इसे बड़ी आसानी से कहीं पर भी अपलोड कर सकते हैं, चाहे आपका यूट्यूब चैनल हो चाहे वो सोशल मीडिया हो। तो एक बार ये एक्सपोर्ट अच्छे से हो गई हमारी फाइल, मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा भी देता हूँ। देखिए आप, तो दोस्तों देखा आपने कि कितनी आसानी से हमने एक वीडियो को अभी यहाँ पे क्रिएट किया और बड़ी अच्छी तरीके से हम इसे एडिट भी कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, यदि आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है तो आप घबराइए नहीं, आप अपने मोबाइल से ही ये सारे वीडियो अच्छे से एडिट कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल मुफ्त में। इसके लिए आप अपने सबसे पहले प्ले स्टोर में जाइए और यहाँ पे आप टाइप करिए माई मूवी ऐप। आप देख सकते हैं यहाँ ऑप्शन आ रहा है माई मूवी ऐप और ये जो आप येलो कलर का आप आइकन देख रहे हैं यहाँ पर, इस पर आप टैप करिए। देखिए ये जो है आपको सॉफ्टवेयर अपने इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना होगा। मैंने यहाँ पे इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया है। अब मैं इसे ओपन करता हूँ। जब मैं इसे ओपन करता हूँ तो मेरे पास एक यहाँ पे इंटरफेस आ रहा है। इस टाइटल पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, फिर भी चूँकि जो लोग फ्री में अपने मोबाइल का एप्लीकेशन चाहते हैं, इस टाइप की एप्लीकेशन जो जिसमें अच्छी एडिटिंग हो सके, तो उनके लिए ये मैं फिर से बता देता हूँ। यहाँ पर हम यहाँ पे एक वीडियो ऑप्शन आया, तीन ऑप्शन यहाँ पे आ चुके हैं।
यदि आप video को एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे आपको मल्टीपल आपकी गैलरी खुल जाएगी जहाँ पे बहुत सारे आपके वीडियोस आ रहे होंगे। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक video चूज़ कर लिया है, मैंने आपको पहले भी करके दिखाया था। और जो भी video आप अपनी गैलरी से लेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा। इन वीडियोस को आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने पहले भी अपने पिछले video में बताया कि कहाँ कहाँ से आप ये वीडियोस डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब ये video यहाँ पर आप देखते हैं, यहाँ पर टाइमलाइन आ चुकी है। जैसी टाइमलाइन हमने अभी देखी थी अपने कंप्यूटर के लिए, वो यहाँ पर भी टाइमलाइन आ चुकी है। फर्स्ट यहाँ पर नीचे लोअर कॉर्नर में जो ऑप्शन आ रहा है वो एडजस्ट का आ रहा है। तो आप अपने स्क्रीन को कैसे भी एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें ओरिजिनल फॉर्मेट ये है। मैं आप सभी को रिकमेंड करूँगा कि आप सिक्सटीन इस टू नाइन ये जो फॉर्मेट है आप इसे इस पर सेट करके रखें हैं। इसके साथ ही आप अपने अपने अलग तरह के background लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं video में आप ये सारे इसके बैकग्राउंड्स हैं जो आप इसके साथ में सेट कर सकते हैं। तो जैसा आपको ठीक लगता है वैसा आप उसमें सेट कर सकते हैं, इसमें आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपके एडजस्टमेंट्स इसमें बहुत तरीके से, यदि आप video को थोड़ा शार्प करना चाहते हैं या थोड़ा सा आप इसमें एक्सपोजर बढ़ाना चाहते हैं, कॉन्ट्रास्ट, लाइटन, जो सारी चीज़ें, सेचुरेशन, सब कुछ इसमें आप सेट कर सकते हैं। जब कुछ आपको लगता है कि सब सेट हो गया है तो इसे आप ओके कर सकते हैं। तो इसको आप प्ले करके देख सकते हैं। तो ये हमारा video यहाँ पे प्ले होना शुरू हो गया। तो effects हमने इसमें ऐड कर लिया। अब यहाँ पे आ रहा है एडिट ऑप्शन। एडिटिंग के अंदर आप इसमें जूम कर सकते हैं। इस चीज़ को आप देखिए, मैंने अपने टू फिंगर्स लगा के इसको मैंने जूम कर दिया। तो कम ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा आप जैसा भी इसको अपना video को आप सेट करना चाहें इसको आप डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं। तो ये हुआ हमारा एडिटिंग का पार्ट यहाँ पर। और जब एडिट ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पे आपको मल्टीपल चीज़ें मिलती है, जैसे इसे आप स्प्लिट कर सकते हैं। दो पार्ट में यदि आपको डिवाइड करना है तो हम यहाँ पे इसे स्प्लिट कर सकते हैं। इसी video को कॉपी करके एक और हम इसमें यहाँ पर बना सकते हैं। हम यहाँ से फिर से इसे पेस्ट भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कॉपी पेस्ट का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। डिलीट कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हमने इसे स्प्लिट कर दिया है और इसे यहाँ पर इस तरीके से हम लोग मूव कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल इसे अंडू कर देता हूँ और हम वापस ओरिजिनल फॉर्मेट में आ गए हैं। यह आने के बाद में यहाँ पे देखिए वॉल्यूम ऑप्शन आ रहा है। अभी हमने इसमें किया नहीं, कुछ क्रॉप करना है तो हम इसे क्रॉप भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इस तरीके से। तो क्रॉपिंग जो है आपके पास बहुत तरीके से इसमें कर सकते हैं। आपको किस टाइप से क्रॉप करना है, फ्लिप करना है या आपको जूम करना है, किस तरीके से आप यहाँ पे इसमें कर सकते हैं। ये जूम कर सकते हैं, यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं फ्लिप आप इस तरीके से यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं। ये आप हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली कर सकते हैं, या आप जो आप ये रोटेटरी मोशन में आप कुछ करना चाहते हैं तो ये यहाँ पर इसको इस तरीके से एडिट कर सकते हैं। और यदि ये सारे एडजस्टमेंट आपके पूरे हो जाए तो इसे आप ओके कर सकते हैं, इसे आप चला सकते हैं फिर ओके करके। तो आप देख सकते हैं अब हम वापस यहाँ पे अपने ओरिजिनल फॉर्मेट में आ गए हैं। तो ये एडिटिंग यहाँ पे हो चुकी है। ये सारे जितनी भी चीज़ें हैं, बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आ रहे हैं फिल्टर्स। आप किस टाइप का आप अपने इस इमेज को चेंज करना चाहते हैं, तो यहाँ मल्टीपल effects हैं, आप इनमें ऐड कर सकते हैं। उसी के साथ आप इस इमेज को चला सकते हैं। देखते हैं कि यहाँ पे हो चुके हैं और आपको कोई इमेज ठीक लगती है तो उसे कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आप वापस अंडू रीडू कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ effects आ रहे हैं, आप effects भी देख सकते हैं। इस तरीके के यदि effects चाहिए तो इसको आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा। तो आप ये यहाँ पर देखिए, बड़ा सिनेमेटिक इफेक्ट आप देख सकते हैं। और ये होने के बाद अब यहाँ पे मुझे लगता है मुझे स्टिकर्स कुछ लगाने हैं, कोई एक्सप्रेशन मुझे यहाँ पे देने हैं, तो मैं यहाँ पर दे सकता हूँ। मैंने यहाँ पे एक एक्सप्रेशन लिया और मैंने इसे यहाँ पर लगा दिया लाइक this. तो मैं यहाँ पे कुछ भी इसमें यहाँ पे एक्सप्रेशन लगा सकता हूँ। अभी एक्सप्रेशन कहाँ से कहाँ तक रखना है, यहाँ पे टाइमलाइन जैसी हमने देखी थी अभी कंप्यूटर में बिल्कुल वैसी ही टाइमलाइन यहाँ पर चलती है। मैं इसे लेके इधर से उधर मूव कर सकता हूँ। यहाँ पे किया और मैंने मूव किया, तो मूव करने के बाद इसे मैं मूव कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ये जो चीज़ है टाइमलाइन इसमें साथ में आ जाती है। अब मुझे यहाँ पे लगता है कि कुछ टेक्स्ट ऐड करना है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने वही चीज़ लिखी वेलकम, और यहाँ पे मैंने इसे ओके कर दिया। वेलकम का कलर मैंने थोड़ा सा जो चाहिए कलर मैं अपना रख सकता हूँ। मुझे लगता है कि फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ी सी बड़ी करनी है, ये बड़ी कर दी, और कलर जो रखना चाहिए मैंने बढ़ा के यहाँ पर मैंने इसे ब्लैक कर दिया और इसे मैंने यहाँ सेट कर दिया। तो अब जब मैं इसको ओके करूँगा तो अब जो हमारा टोटल वीडियो चलेगा वो किस तरीके से चलेगा आप देख सकते हैं। अब ये हमारा वीडियो चल रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर आ गया वेलकम, और इस तरीके से हमारा साइन आ गया। तो यहाँ पर आप किसी भी तरह की इमेज को आप यहाँ लगा सकते हैं और इसमें आप इसमें एडिट कर सकते हैं। साथ में आप ये आ रहा है ऑप्शन म्यूज़िक का। म्यूज़िक आप किसी भी तरह का आप अपना खुद का वॉइस ओवर दे सकते हैं, या आपको लगता है कि मुझे यहाँ पर लोकल फाइल चाहिए तो ला सकते हैं। लोकल फाइल में मैं जाता हूँ और यहाँ पर देखिए बहुत सारी यहाँ पर कुछ फाइल्स यहाँ पर पड़ी हुई है। तो मैं यहाँ पर एक लोकल फाइल को लेता हूँ और उसमें यूज़ करता हूँ। तो जो भी म्यूज़िक होगा वो इसके साथ में यहाँ पर चलना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो म्यूज़िक फाइल है वो यहाँ आ चुकी है। तो यहाँ पे इस म्यूज़िक फाइल को मैं लेता हूँ और इसे मैं मूव करता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मूव किया और मैंने इसे यहाँ लगा दिया। ये होने के बाद में अब हम प्ले करते हैं इसे। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये म्यूज़िक जो है वो चलना शुरू हो जाएगा और इसे मैं खींच के बड़ा कर देता हूँ। अब मैं इस पूरी जो फाइल है इसको मैं अच्छे से प्ले करता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से जब पूरी एडिटिंग आपकी पूरी हो जाए तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अपर राइट कॉर्नर में एक निशान आ रहा है डाउनलोडिंग का। आप इस पर टैप करें और आपको जैसी क्वालिटी चाहिए आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। सबसे हाई क्वालिटी होती है वन ज़ीरो एट ज़ीरो, इस पर ले लीजिए। और आप इनमें भी कौन सी क्वालिटी सेट करना चाहें आप सेट कर सकते हैं। आप इसे हाई कर लीजिए और इससे आप एक्सपोर्ट करते हैं। जैसे ही आप एक्सपोर्ट करते हैं यहाँ पर ये फाइल बननी शुरू हो जाएगी और बहुत जल्दी आप इस फाइल को देख पाएंगे। देखिए मैंने यहाँ पे कर दिया है और हमारी जो एक्सपोर्ट होना शुरू हो गई है और ये फाइल डाउनलोड डाउनलोड होकर हमारे कंप्यूटर में आ जाएगी। देखिए सेव डन, आप सेव कर दिया। अब हम इसको प्ले करके देख सकते हैं कहीं पर भी। ये देखिए हमारी फाइल जो है यहाँ पर आके सेव हो चुकी है और वॉल्यूम मैं यहाँ पे बढ़ा देता हूँ।
तो इस तरीके से हम मल्टीपल वीडियोस अपने सिर्फ मोबाइल से बना सकते हैं।
मुझे पूरा विश्वास है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आप आज ही इन सॉफ्टवेयर्स को डाउनलोड करके काम स्टार्ट ज़रूर कर देंगे। और मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ हैं कि आप बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बनाएं। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो इस चैनल नॉलेज किंगडम को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले और भी रोचक वीडियो के अपडेट समय समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.